हाई गाईस विलकाम टो दीप लेक टोनिस लैब आज की इस वीडियो में मैं आप लोगो 6N60 एन 7N60 जो पोपुलर पावर मॉस्पेट है इसके बारे में डिटेल में आपको बताऊंगा कि इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है क्योंकि यह जो दोनों पावर मॉस्पेट है यह बहुत सारे पावर सप्लाई के अंदर इस्तेमाल किया जाता है और जो नया नया टेक्निसियन होता है उनको इनके बारे में पता नहीं चलता है कि हमें क्या एक दूसरे के जगा पे एक दूसरे को हम लगा सकता हूं की नहीं तो यह जो सारे कोस्टन है बहुत सारे लोग अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहां पर 6N60 and 7N60 जो दोनों मॉस्पेट है इन दोनों मॉस्पेट के अंदर जो हमें में चीज़े देखने होंगे वो सारे चीज मैंने यहां पर लिख के रखा हूं और आपको यह जो रोम इस एक मॉस्पेट के अंदर सभी मॉस्पेट के अंदर रहता है लेकिन इसका जो वैलू है वो अलग-अलग होता है तो आज मैं आपको बता होता हूं जैसे कि देख सकतों पीडी पीडी का मतलब होता है सिमाम पावर डिसेपेशन इसका पावर देख सकतों की on 25 watt and इसका ज जो में डिफ्रेंस है वो 17 watt का ये कम जादा है उसके बाद हम बात करें कि वीडी एस और वीडी एस क्या है इसके बारे में और भी डिटेल में जाननकारी के लिए आपको मेरे जो पहले वाला वीडियो है जिसके अंदर मैंने विस्तार से बताया था मॉस्पेट के अंदर क् करता है उसका वार्किंग प्रिंचिपल है उनके बारे में डीटेल में वीडियो बना के राक हूँ उसको आप देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा घिज्या बोल्ट होड़ और यहां पर भी पचास बोल्ट का कमज़ादा है उसके बाद हम बात करें भीजी एस यानि BGS का मतलब होता है कि Maximum Gate Source Voltage और यह जो Gate Source Voltage है यह दोनों का सेम है तो इसके लिए आपको कोई भी चिंता करने की बात नहीं है और उसके बाद हम बात करें ID यानि कि Drain Current किसी भी मॉस्पेट के अंदर सबसे ज़्यादा जो Depend होता है वो ID पे होता है यानि कि इसका जो Drain Current है व वो पुरा का पुरा Depend करता है ID के उपर तो सबसे ज़्यादा किसी भी HDR या किसी भी पाउड मॉस्पेट को Change करने से पहले उसका एक बार ID चेक कर लेजिएगा कि आपने जो ID जो लगा हुआ था पहले से उसका कितना है और जो आप नया बाला लगा होगे उसका कितना है तो 6N 5N 4N 2N 8N जितने सारे आपका मॉस्पेट होता है उसके अंदर से आपको इस तरह की जो आमपेर है यानि कि कारेंट है आपको देखने को मिलेगा तो इसमें से आपको पता चल गया होगा कि हम 6N 60 के जगा 7N 60 को लगा सकता हूँ लेकिन 7N 60 के जगा 6N 60 को नहीं लगा सकता हूँ लेकिन अगर आपके किसी भी पाउर सप्लाई के अंदर 6N 65 हो या 6N 65 हो या 7N 45 हो अगर इस तरीके का नंबर आपके मॉस्पेट के अंदर मिल जाए तो आप 7N सेरीज का कोई भी मॉस्पेट आप उस जगा पे लगा सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं होंगे उसके बाद करेगा और 50 डिग्री से अगर जादा हो जाएगा तो हमारा जो मॉस्पेट है वो दुरंत खरफ हो जाएगा और आपका जो पाउर सब्ला है वो काम करना बंद कर देगा और उसके बाद हम सीडी की बात करें अब देख सकते हो सीडी सीडी का मतलब है कि ड्रेन सोर्स क्याप से तो उसी के हिसाब से अगर हम 6 & 60 का क्या सिडीन की बात करें तो 95 पीको फेराड है और हम अगर 6 & 60 के बात करें तो और 40 पीको फेराड है तो इसमें से आपको अच्छे से पता चल गया है कि 6 & 60 और 7 & 60 या इस तरह की गा जो 7 & 65 & 60 जो भी मॉस्पेट है इसके अंदर किस तरीके से बोल्टेज होता है किस तरीके से अमपेर होता है और हमें कौन-कौन सा चीज़ के ओपर धहन में रखना होग तो अगर फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है इस टॉपिक के ओपर तो आप मुझे नीचे कमेंड करके बता सकते हो और उसके आलाबा अगर आप मेरे से और भी परसनली कॉन्टेक करना चाते हो तो मेरा इंस्टाग्राम और फेस्बुक का लिंक नीचे डिस्क्रेशन मे दिया हुआ है वहाँ पर जाके भी आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हो थैंक्यू गाइस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए हम फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू बाइबाई